नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGET 1 पे। मैं हूं अमृता और आज इस टॉपिक पे हम चर्चा करने जा रहे हैं वो है supertet के अंतर्गत, यानी कि आज हम बात करने वाले हैं जूनियर supertet के अंतर्गत आने वाले महत्वपूर्ण इतिहास के प्रश्नों के बारे में। दोस्तों, क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत ही कम है और फिलहाल तीन या दो या तीन महीने हैं जिनमें आपको प्रिपरेशन करनी है स्ट्रॉन्ग, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप बेसिक से लेकर चीज़ों को पढ़ें, तो आपको करना यह है कि स्मार्ट स्टडी करनी है। दैट मीन्स कि आपको वो सारे एरिया कवर करने हैं जो कि एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है। और बेसिकली दोस्तों, अगर ये देखा जाए कि प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के पेपर देखे जाए तो दोस्तों जूनियर की वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा कम आती है और पिछले सात सालों में अभी तक एक भी वैकेंसी जूनियर की नहीं आई है, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखते हुए आपकी जो प्रिपरेशन है that preparation should be hard work plus smart work, ठीक है। तो दोस्तों, आज जो सीरीज़ हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं वो है राष्ट्रीय आंदोलन, यानी कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से जो महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़ है वो हम, हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं, ठीक है। तो फिलहाल जितने भी क्वेश्चन के बारे में हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे वो आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है। इसके साथ साथ यानी जब आप क्वेश्चन का आंसर देखेंगे या जानेंगे तो इसके साथ साथ आपको कुछ कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे बताए जाएंगे जिसके द्वारा आप अपने जो बेस है उसको भी मजबूत कर सकते हैं। इसके अलावा अगर उस टॉपिक से संबंधित प्रश्न अगर आपके एग्जाम्स में आते हैं तो आप भी उन्हें इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की जो हमारी सीरीज़ है वो बेसिकली भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को लेकर के है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़। लेकिन सीरीज़ स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक जनरल सी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी कि दोस्तों, अगर आप भी हमारे साथ मिल करके 2021 शिक्षक भर्ती की तैयारी करना चाहते हैं तो ज़रूर जुड़े हमारे YouTube channel TARGET 1 से। और अगर आप टेलीग्राम के माध्यम से हमसे जुड़ना चाहते हैं, यानी कि PDF और स्टडी मटेरियल लेना चाहते हैं और क्वेश्चनर के माध्यम से अपनी अपना खुद का मूल्यांकन करना चाहते हैं तो ज़रूर जुड़े हमारे telegram channel के साथ में 2021 शिक्षक भर्ती, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये तो थी जनरल इन्फॉर्मेशन जिसके द्वारा आप अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा व्यापक बना सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। तो आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वो ये है कि मुस्लिम लीग को कब स्थापित किया गया था या फिर मुस्लिम लीग कब स्थापित की गई थी। तो यहाँ पे आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर वन है आगा खां, ऑप्शन नंबर टू है मुस्लिम सॉरी मोहम्मद अली जिन्ना, सॉरी ऑप्शन नंबर थ्री है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और ऑप्शन नंबर फोर है दो और तीन दोनों। तो दोस्तों यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है आपका, यानी कि मुस्लिम लीग के की स्थापना जो थी उसके फाउंडर जो थे वो थे आगा खान, ठीक है। अच्छा, आगा खान तो ये आपके इस प्रश्न के रिस्पेक्टिव में जो करेक्ट आंसर है, ठीक है। इसके साथ साथ जो मुस्लिम लीग को के को जो के जो फाउंडर थे, सॉरी, वो थे सलीमुल्ला खान, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और अगर आपसे पूछा जाए कि जो मुस्लिम लीग है उसकी स्थापना कब हुई थी, तो वो हुई थी 1906 में, ठीक है। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई, तो वो हुई थी 1906 में, ठीक है। 1906 इसलिए भी इम्पोर्टेंट है दोस्तों क्योंकि इसके एक साल पहले, यानी कि ठीक एक साल पहले 1905 में, 1905 में क्या हुआ था, बंगाल विभाजन, ठीक है। तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दूसरी चीज़ की यहाँ पर जो विभाजन परिषद थी ना, उसके अध्यक्ष थे लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। और जब इंडिया और पाक पाकिस्तान का जब पार्टीशन हुआ था, ठीक है, इंडिया और पाकिस्तान का जब पार्टीशन हुआ था तो तीन जून को जो प्लान था वो वहाँ पे रखा गया था सभी के सामने, ठीक है। तो दोस्तों मेरे ख्याल से जो यहाँ से जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट थे जो आपके एग्जाम से पूछे जा सकते थे वो हमने यहाँ पे पूरे आपके साथ में शेयर कर दिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपके कई सारे क्वेश्चन बनते हैं कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, 1906 में। बंगाल विभाजन कब हुआ था, 1905 में। मुस्लिम लीग के फाउंडर कौन थे, तो सलीमुल्ला खान और आगा खान। और दूसरी चीज़ ये है कि विभाजन परिषद के अध्यक्ष कौन थे, तो लॉर्ड माउंटबेटन थे। अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो इसके चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पर। पहला है 1927, दूसरा है 1928, तीसरा है 1930 और चौथा है 1931। तो दोस्तों यहाँ जो करेक्ट आंसर है आपका, यानी कि साइमन कमीशन भारत आया था 1928 में, यानी कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू। अच्छा, इसके साथ साथ और भी चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम से पूछी जाती हैं, तो आपसे पूछा जा सकता है कि साइमन कमीशन का उद्देश्य क्या था, ठीक है। कई बार ऐसा पूछा जा चुका है एसएससी के एग्जाम्स में, तो हो सकता है आपके जूनियर टेट के एग्जाम्स में भी, जूनियर supertet के एग्जाम्स में भी पूछा जाए। तो दोस्तों जो ऑब्जेक्टिव था, यानी कि जो उद्देश्य था साइमन कमीशन का, वो था संवैधानिक सुधार, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ से पूछी जा सकती है, देखिए यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं जो आपके एग्जाम से बनते हैं, जहाँ से क्वेश्चन, हम उन सारी चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। देखिए पहला तो ये कि जो साइमन कमीशन था वो 1928 में आया था, 1928, ठीक है। दूसरी चीज़ ये कि इससे जुड़ा, यानी कि जो भारत शासन अधिनियम था, ठीक है, पहले वो पारित किया गया और इसके रिजल्ट में जो आया वो था साइमन कमीशन, ठीक है। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि साइमन कमीशन किसके आ, किस अधिनियम के बाद हुआ था या आया था, तो वो था भारत शासन अधिनियम, जो कि 1919 में पेश किया गया था, ठीक है। दूसरी चीज़ कि देखिए भारत शासन अधिनियम जो था वो उसके 10 साल बाद एक ऐसा कमीशन आने वाला था जो ये बताता कि 1919 में ये जो भारत शासन अधिनियम था इसके रिजल्ट या जो कॉन्सिक्वेंसेस है वो क्या क्या है, ठीक है। लेकिन इसके अंतर्गत क्या हुआ कि आठ साल के बाद, यानी कि दस साल तो होने से पहले ही, यानी कि 1927 में, ठीक है, 1927 में क्या आ गया था, साइमन कमीशन, ठीक है। अच्छा, अब आप कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होएगा कि हमने यहाँ पे 1928 क्यों कहा, ठीक है। 1928 में क्या हुआ था कि ये आया भारत में, ठीक है, लेकिन 1927 में इसके जो प्लान था वो पेश किया गया था, ठीक है। तो आपसे भी पूछा गया, अब पूछा जा सकता है कि आधारशिला कब रखी गई थी या जो इसकी जो प्लानिंग थी वो कब कब हुई थी, तो 1927 में रखी गई थी। लेकिन हालांकि जो संवैधानिक सुधार करना बहुत बड़ा इशू था उस टाइम पे, क्योंकि दोस्तों संवैधानिक यानी कि जो कानूनी सुधार होते हैं, जो संवैधानिक सुधार होते हैं, ये कई लोगों की सहमति के बाद तब जाकर बनते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने देखा कि अपने जम्मू कश्मीर में 370 धारा हटी, तो वो एक झटके से तो बिल्कुल नहीं हटी होगी, क्योंकि ये बहुत बड़ा इशू था, ठीक है। इसको डिस्कस करते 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 काफ़ी टाइम बीत गया होगा, ठीक है। और आप सभी इस चीज़ से अवेयर हैं कि 1970 सॉरी 370 जो धारा हटी थी उसके बाद जो कश्मीर था उसको जो अलग राज्य था उसकी दर्जा उसके दर्जे से हटा दिया गया, ठीक है। ये तो ये तो चीज़ें कॉमन है। दू, दूसरी चीज़ क्या है दोस्तों, इससे रिलेटेड, इस क्वेश्चन से रिलेटेड कि जब उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस में 10 साल बाद इसके रिजल्ट क्या हुए, यानी कि 1919 के बाद जो भारत शासन अधिनियम था इसके रिजल्ट क्या क्या हुए, क्या क्या सुधार हुए या क्या क्या खामियां हैं, ये देखने के लिए उन्नीस सौ उनतीस में एक आना था अधिनियम, ठीक है। लेकिन ये अधिनियम तीन साल पहले ही आ गया, यानी कि सॉरी दो साल पहले ही आ गया, यानी कि 1927 में, ठीक है। इस कमीशन का नाम क्या था, तो इसकी जो आधारशिला थी वो उन्नीस सौ सत्ताईस में ही रखी गई, ठीक है। और आगे चल करके जब इसे पूरे तरीके से सफलतापूर्वक जब भारत में लाया गया तो ये आया था 1928 में, ठीक है। लेकिन अब आपको ये ध्यान में रखना है कि ये ये जो साइमन कमीशन था इसको क्यों अपोज किया जा रहा था, क्यों इसके खिलाफ विद्रोह किया जा रहा था, तो इसलिए विद्रोह किया जा रहा था दोस्तों क्योंकि इसमें एक भी भारतीय नहीं था, ठीक है। आप कहेंगे जब भारतीय नहीं था तो फिर इसे बनाया किसने, तो क्योंकि हमारे देश में ये भारत शासन अधिनियम जो इसके पहले जब आधारशिला रखी गई थी तो ये भारत में हुआ था, लेकिन ये जो साइमन कमीशन था ये ब्रिटिशनर्स के द्वारा लाया गया था, ठीक है। इसलिए जो इनके हैंड थे, हेड थे सर्जेंट साइमन, इनकी अध्यक्षता में जो कमेटी बनाई गई थी वहाँ पे एक भी हिंदुस्तानी नहीं था। इसी कारण इस, इसका बहुत ही बड़ा विरोध किया गया और इसी विरोध के चलते भारत में कई सारे आंदोलन हुए, जिनमें एक आंदोलन में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी अंग्रेज़ों द्वारा बुरे तरीके से लाठीचार्ज करने के कारण, ठीक है। और इसके बाद जाके हिंसा और भी ज़्यादा भड़की, क्योंकि इतने बड़े राजनेता जब लाला लाजपत राय की जब मृत्यु हुई तो इसको लेकर जो क्रांतिकारी थी, जो क्रांतिकारी थे उनमें और भी ज़्यादा हिंसा भड़क गई, ठीक है। चलिए, तो ये तो थे इम्पोर्टेंट से कॉन्सेप्ट जो यहाँ से पूछे जाने वाले थे, ठीक है। एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि साइमन कमीशन के ठीक पहले और कौन सा सुधार आ चुका है, तो इसके पहले दो सुधार और आ चुके हैं। पहला है मार्ले मिंटो सुधार और दूसरा है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, ठीक है। तो इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो आपको जानना ज़रूरी था और जो इस क्वेश्चन से आपके और भी ज़्यादा एग्जाम से पूछने की ज़रूरत है, या पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत बांग्लादेश विभाजन कब हुआ था? बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, मुझे हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि जितने भी अभ्यर्थी ये सेशन देख रहे हैं सबको इसका आंसर पता होगा, ठीक है। चलिए फिर भी ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन नंबर वन है 1905, ऑप्शन नंबर टू है 1906, ऑप्शन नंबर थ्री है 1907 और ऑप्शन नंबर फोर है 1919, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ जो करेक्ट आंसर है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जो भारत और बांग्लादेश का जो विभाजन था वो कब हुआ था, तो चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों 1905, ठीक है। अच्छा, 1906 क्यों इंपॉर्टेंट है दोस्तों? तो 1906 में क्या हुआ था, ढाका में, ढाका में मुस्लिम लीग की जो थी वो स्थापना की गई थी, ठीक है। किनके द्वारा? सलीमुल्लाह खां और आगा खां के द्वारा भी हमने डिस्कस किया, ठीक है। 1919 किस लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों? क्योंकि इस साल में दो महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएं घटी थी। पहला क्या था? पहला था रॉलेट एक्ट, ठीक है। कौन सा था? रॉलेट एक्ट। दूसरा क्या था? जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हैं, इसे आप बहुत अच्छे तरीके से याद करने कि कब हुआ था, कहाँ हुआ था। और अगर आपको नहीं पता है तो अब ऐसी टाइप के सेशन आप सभी के लिए और लेकर आएंगे जिनमें ये सारी ऐतिहासिक ऐसे ऐतिहासिक जो घटनाएं हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे, ठीक है। और बेसिकली जो आपके क्वेश्चन है ज़्यादातर वो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से ही बनते हैं, तो इसी टाइप के क्वेश्चन आप वहाँ पे एक्सपेक्ट करेंगे अपने एग्जाम्स में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय अधिनियम कब पारित हुआ था? आपको बताना है कि जो उच्च न्यायालय अधिनियम था उसे कब पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर वन है 1861, ऑप्शन नंबर टू है 1862, ऑप्शन नंबर थ्री है 1863 और ऑप्शन नंबर फोर है 1964, ठीक है। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों, यानी कि उच्च न्यायालय अधिनियम जो था वो 1861 में पारित किया गया था। बेहद ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों इंपॉर्टेंट है दोस्तों? क्योंकि इससे पहले भारत में कोई भी उच्च न्यायालय नहीं थी, ठीक है। तो इसके बाद काफ़ी ज़्यादा सुधार थे वो किए गए थे, ठीक है, भारत में न्यायिक जो न्यायिक व्यवस्था थी उसको लेकर के, ठीक है। यहाँ से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम से पूछे जा सकते हैं वो वो ये हैं। पहला कि इस न्यायालय के सॉरी इस अधिनियम के तहत भारत में कुल तीन कोर्ट अस्तित्व में आए, ठीक है, कोर्ट यानी कि हाई कोर्ट अस्तित्व में आए। पहला नई 1862 में, यानी कि ध्यान रखिएगा जो डेट यहाँ पे हम यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं बेहद ही इंपॉर्टेंट है ये सारे कॉन्सेप्ट, ठीक है। 1862 में जो कोर्ट बनाया गया था, जो उच्च न्यायालय बनाया गया था, वो कोलकाता में बनाया गया था, ठीक है। इस चीज़ को आप आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दूसरा जो न्यायालय था वो 14 अगस्त को बनाया गया था बॉम्बे में, ठीक है, 14 अगस्त 1862 को, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, 14 अगस्त को बनाया गया था न्यायालय कहाँ पर, बॉम्बे में, ठीक है। नेक्स्ट जो यानी कि 1863 में जो बनाया गया था वो वो बनाया गया था मद्रास में, सॉरी 1886 में, ठीक, 1886 में जो बनाया गया था वो था मद्रास, ठीक है। तो ये दोनों कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है कि उच्च न्यायालय अधिनियम के बाद जो हाई कोर्ट थे, यानी कि तीन बेसिक जो हाई कोर्ट थे वो अस्तित्व में आए। पहला कोलकाता 1886 में, दूसरा 14 अगस्त 1883 में, उसके बाद जो 15 अगस्त मद्रास में बनाया गया था, सॉरी 15 अगस्त में जो बनाया गया था, 15 अगस्त 1886 में वो था, सॉरी 1868 में वो था मद्रास में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, साबरमती आश्रम कहाँ खोला गया था? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसके ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर वन है दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन नंबर टू है गुजरात, ऑप्शन नंबर थ्री है कोलकाता और ऑप्शन नंबर फोर है बॉम्बे। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है साबरमती आश्रम। साबरमती कहाँ पे आप सभी को पता होगा, गुजरात में, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप लिंक कर सकते हैं कि साबरमती आश्रम कहाँ खोला गया था, गुजरात में, यानी कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर टू है करेक्ट आंसर। चलिए अगला देखते हैं। अच्छा, इससे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको ध्यान में रखनी है कि ये कब खोला गया था, ऐसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। तो साबरमती आश्रम जो था वो 1917 में खोला गया था। कहाँ खोला गया था? गुजरात में। और इसके बाद यानी कि साबरमती आश्रम खोलने के बाद ही जो अंग्रेजी शासन थे उनमें जो क्रूरता थी, ठीक है, इसके अगेंस्ट में, जैसे कि बेसिक जो चीज़ें थी वो नमक, ठीक है, नमक खाते थे जो ब्रिटिशर्स क्या थे, नमक का प्रोडक्शन करते थे और अपने इंडियंस उसे खाते थे। तो क्योंकि हमारे भारत देश के लोगों का मानना था कि किसी का नमक खाकर किसी के साथ में गद्दारी नहीं करनी चाहिए, तो यही चीज़ यानी कि यही जो भाव थे, इन्हीं भाव के अंतर्गत गांधी जी ने खुद का नमक बनाने के लिए, यानी कि भारतीय जो इंडियंस थे वो खुद का नमक बनाए, इसके लिए उन्होंने एक डांडी यात्रा निकाली थी, डांडी मार्च निकाली थी, और ये भी कहाँ से निकला था, गुजरात से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है, गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? बेहद बेहद ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप इसके आगे एक स्टार लगा लें तो बेहतर होगा दोस्तों, क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन या तो ये आपके प्राइमरी में पूछा जा सकता है या तो आपके जूनियर supertet में पूछा जा सकता है, तो ये बेहद ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन है आपका कि गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे, तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों, चलिए ऑप्शन देख लेते हैं पहले। ऑप्शन नंबर वन है Leo Tolstoy, option number two है Dada Bhai Naoroji, option number three है गोपाल कृष्ण गोखले और ऑप्शन नंबर फोर है नेल्सन मंडेला। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग है क्योंकि आपको पता होगा कि गांधी जी ने टॉल्स्टॉय फॉर्म खोला था। दूसरी चीज़, दादा भाई नौरोजी बहुत ही ज़्यादा करीबी थे गांधी जी के। तीसरा गोपाल कृष्ण गोखले, तो ये भी बहुत ज़्यादा करीबी थे गांधी जी के, नेल्सन मंडेला से गांधी जी प्रभावित थे। ठीक है, तो अब यहाँ पे आप सोचेंगे कि कैसे क्वेश्चन का आंसर लगाए, तो दोस्तों ये जो चीज़ें हैं ना वो आपको लर्न करनी पड़ती है। ठीक है, तो इसके लिए फ़िलहाल इस टाइप के क्वेश्चन के लिए अगर कोई ट्रिक होती है तो हम ज़रूर अपने चैनल पे लेकर आएंगे। ठीक है, तो फिलहाल क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो करेक्ट आंसर है आपका वो है गोपाल कृष्ण गोखले, यानी कि गांधी जी के जो राजनैतिक गुरु थे वो कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक है, दूसरा कॉन्सेप्ट ये भी बेहद ही इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इसी क्वेश्चन की तरह। क्या इंपॉर्टेंट है कि बाल गंगाधर जो थे उनके पॉलिटिकल गुरु, पॉलिटिकल जो गुरु थे यानी कि राजनीतिक गुरु वो कौन थे? तो वो थे दादा भाई नौरोजी। ठीक है, बेहद ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है दोनों। ठीक है, गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक है, लेकिन बाल गंगाधर के जो बाल गंगा गंगाधर तिलक जो थे उनके जो गुरु थे राजनीतिक गुरु वो कौन थे? दादा भाई नौरोजी। ठीक है, दादा भाई नौरोजी कौन थे? ये थे नरम दल के नेता, जबकि जो गांध जो बाल गंगाधर तिलक थे वो थे गरम दल के नेता। ठीक है, सुनने में बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्सी लगेगी आपको क्योंकि एंटागोनिस्टिक है, दोनों बिल्कुल ऑपोजिट हैं। क्योंकि बाल गंगाधर क्या थे? गरम दल के नेता, लेकिन उनके जो राजनीतिक गुरु थे वो थे दादा भाई नौरोजी। ठीक है, यानी कि दादा भाई नौरोजी को हम क्या कहते हैं, उनका जो उपनाम था, ये जो उन्हें जिस नाम से संबोधित किया जाता था वो था वयोवृद्ध नेता। ठीक है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मतलब जो अपने पॉलिटिकल लीडर्स में जो सबसे ज़्यादा जिनकी एज थी वो तो वो थे दादा भाई नौरोजी। ठीक है, तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है, बेहद ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। चलिए आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो ऑप्शन चार है आपकी स्क्रीन पर। पहला है 1930, ऑप्शन नंबर टू है 1919, ऑप्शन नंबर थ्री है 1906 और ऑप्शन नंबर चार है 1931 यानी कि 1931। तो दोस्तों जो करेक्ट आंसर है इसका, यानी कि गांधी इरविन समझौता था वो हुआ था पाँच, पाँच मार्च। ठीक है, पाँच मार्च 1931 को। ठीक है, बेहद बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 1931 में। ठीक है, आ, ये तो आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है। दूसरी चीज़ आपको यहाँ से ये ध्यान रखना है कि तो दोस्तों, गांधी इरविन समझौता के बाद जो नई चीज़ें निकल कर आई थी, यानी कि भारत में जो सुधार हुए थे वो ये कि नमक बनाने की जो छूट थी वो सारे इंडियंस को मिल गई थी, ठीक है। अभी हमने डिस्कस किया कि अकॉर्डिंग टू भारत की नीतियाँ क्या हुआ था कि भारत या कोई भी भारतीय जिसका भी नमक खाता है उसके साथ गद्दारी नहीं करता, इसलिए भारतीयों ने ये डिसाइड किया कि वो नमक का प्रोडक्शन है, यानी जो नमक जो निर्मित करेंगे वो खुद का करेंगे, ठीक है। तो इसलिए इस कानून के बाद, इस समझौते के बाद, सॉरी, गांधी इरविन समझौते के बाद नमक बनाने की जो छूट थी वो हम हिंदू, वो हम हिंदुस्तानियों को मिल गई थी। दूसरा सुधार क्या हुआ था कि जो भी गिरफ्तार किए गए लोग थे ब्रिटिशर्स के द्वारा, अंग्रेज़ों के द्वारा, उन्हें मांग की गई थी गिरफ्तारी के बाद छोड़ने की, ठीक है। यानी कि जो गिरफ्तार किए गए थे लोग उन्हें छोड़ने की यानी रिलीज़ करने की जो अनुमति थी वो इस समझौते के बाद हुई थी, ठीक है। और इसी समझौते के ठीक बाद दांडी यात्रा हुई और दांडी यात्रा के ठीक बाद क्या हुआ था, सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो दोस्तों ये क्या होता है, एक चेन की तरह होती है और यही चेन आप सभी को ध्यान में रखना है। बिल्कुल चेन को ना जैसे जैसे आप पढ़ते चले जाएंगे तो चीज़ें आपको लर्न हो जाएंगी, ठीक है। तो ये थे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बेहद ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो आपके एग्जाम से पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, महात्मा गांधी किस गोलमेज सम्मेलन में उपस्थित हुए थे? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आप सभी को पता है कि कांग्रेस को लीड करते हुए जो गांधी जी थे वो ना तो पह न, गांधी जी ने बेसिकली किसी भी गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था सिवाय एक के, ठीक है। तो कौन सा वो गोलमेज सम्मेलन था जिसमें गांधी जी उपस्थित हुए थे? तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन नंबर वन है प्रथम, ऑप्शन नंबर टू है द्वितीय, ऑप्शन नंबर थ्री है तृतीय और ऑप्शन नंबर फोर है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है द्वितीय, यानी कि गांधी जी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में उपस्थित हुए थे, ठीक है। तो दोस्तों गोलमेज सम्मेलन का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही ज़्यादा ईजी है और आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। गांधी जी जो जिस गोलमेज सम्मेलन में सम्मिलित हुए थे, गोलमेज सम्मेलन जिसे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी कहा जाता था, ठीक है, उसमें गांधी जी कांग्रेस के लीडर के रूप में उपस्थित हुए थे, ठीक है। तो ये भी कॉन्सेप्ट है जो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें दोस्तों। यहाँ से भी एक और क्वेश्चन बन सकता है कि प्रथम जो गोलमेज सम्मेलन था उसकी वो कौन से सन में हुआ था? तो 1930 में। द्वितीय कब हुआ था? 1931 में। और तृतीय कब हुआ था? 1933 में, ठीक है। ये तीनों चीज़ें बेहद ही इंपॉर्टेंट है और ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। इसमें गांधी जी गए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, टॉल्स्टॉय फॉर्म कहाँ खोला गया था? तो पहला ऑप्शन है आपका गुजरात, ऑप्शन नंबर टू है कोलकाता, ऑप्शन नंबर थ्री है दक्षिण अफ्रीका और ऑप्शन नंबर फोर है अमेरिका। तो जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है टॉल्स्टॉय फॉर्म जो खोला गया था वो था साउथ अफ्रीका, यानी कि दक्षिण अफ्रीका, ठीक है।
गांधी जी क्या थे? अश्वेत थे, ठीक है। गांधी जी को वहाँ पर अश्वेत की नज़रों से देखा जाता था, उनके साथ बिल्कुल भी प्रॉपरली बिहेव नहीं किया जाता था, यानी कि उनके साथ कुछ मतलब ऐसे अंग्रेज़ बिहेव व्यवहार करते थे जैसे गांधी जी श्वेत नहीं है तो उन, उनके लिए वो बहुत बड़ा अभिशाप है, ठीक है। ऐसा ऐसा टाइप का जो व्यवहार था उनके साथ किया जाता था। तो इन्हीं चीज़ों से परेशान होकर जो गांधी जी थे उन्होंने टॉल्स्टॉय फॉर्म जो था वो खोला था, ठीक है। एक और चीज़ दोस्तों कि अगर आपसे कहा जाए कि टॉल्स्टॉय फॉर्म की जो स्थापना थी वो किसके द्वारा की गई थी, तो वो थी टॉल्स्टॉय फॉर्म की जो स्थापना थी, यानी आप, आप अगर आप कह सकते कि नींव किसने रखी थी, तो वो थे कॉलिन वाल्व, ठीक है, जो कि एक जर्मन व्यक्ति थे, ठीक है। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि टॉल्स्टॉय फॉर्म कहाँ खोला गया था, तो खोला गया था दक्षिण अफ्रीका में। देखिए ऑप्शंस कितने ज़्यादा कंफ्यूजिंग हैं, ठीक है। गुजरात, गुजरात जो गांधी जी का घर था, यानी जो उनकी रेजिडेंसी थी, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका जहाँ पर वो गए थे, जहाँ पर से वो इन्फ्लुएंस होकर आए उन चीज़ों के खिलाफ, गलत चीज़ों के खिलाफ, और उन्होंने फिर भारत में लौटना उचित समझा, ठीक है। अमेरिका भी, तो ये सारे जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों, सॉरी ये जो ऑप्शंस होते हैं ना, ये सभी आपके माइंड को कंफ्यूज करने के लिए दिए जाते हैं, ठीक है। और बेसिकली जो क्वेश्चन बनाने वाले जो एग्जामिनर्स होते हैं, जो क्वेश्चन पेपर बनाने वाले होते हैं, उनके मन में यही रहता है कि अगर आपने कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा है तो वो चीज़ें आपको लर्न होनी चाहिए, ठीक है। आपके मन में ये कन्फ्यूजन नहीं रहनी चाहिए कि हाँ ये कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो यही चीज़ें देखकर आपके सामने क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन किया जाता है और इसीलिए जो जो ऑप्शंस होते हैं वो आप सभी को कंफ्यूज करने के लिए दिए जाते हैं। अगर आपको कॉन्सेप्ट आता है और आपने अच्छे तरीके से पढ़ाई करी है, इन दैट सिचुएशन आप वहाँ पे करेक्ट मार्क करके आते हैं और यही चीज़ें आपके एग्जाम्स में मायने रखती हैं, ठीक है। अगर आपने ये कॉन्सेप्ट को बार बार रिवाइज़ नहीं किया है तो इससे क्या होगा कि आप हमेशा हमेशा कन्फ्यूजन की स्टेट में रहेंगे कि हाँ गुजरात होगा, ठीक है। बहुत अगर आपने पढ़ा है तो डीपली तो ही आप इन चीज़ों को समझ पाएंगे, वरना फिर आपके मन में आएगा गांधी गांधी जी तो गुजरात के थे, गुजरात में खोला होगा, नहीं दक्षिण अफ्रीका में खोला होगा। तो ये कंडीशन से बचने के लिए ना रिवाइज जो भी आप पढ़ रहे हैं उसको एक बार ही रिवाइज़ कर लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों बेस्ट विशेज़ आप सभी के जूनियर के एग्जामिनेशन के लिए, supertet junior के लिए, ठीक है। और इसी टाइप की और कॉन्सेप्चुअल वीडियोस के साथ में हम लेंगे, हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त, बाय बाय।